वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के आज का ये जो एपिसोड है, इस सीजन का आखिरी एपिसोड। कल के एपिसोड में हमने देखा था कि वशिष्ठ जी प्रभु रामचंद्र जी को कह रहे हैं कि शुभ और अशुभ सबका त्याग करो, राग और द्वेष का भी त्याग करो। इतना जानो कि तुम चेतना के सार हो। यह अनुभव करो कि कर्ता, कर्म या क्रिया तुम्हें स्पर्श नहीं करते। चेतना की तरह बिना किसी हलचल के शांत हो जाओ। कल के ही इसे चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। वशिष्ठ जी ने आगे कहा, इच्छा और आशा की सभी बेड़ियों को धैर्य और अध्यवसाय से युक्त अपनी अपरिमित बुद्धि से काट डालो और धर्म तथा अधर्म से भी ऊपर उठो। धर्म अधर्म से भी ऊपर उठने को कह रहे हैं, क्योंकि जब तक वो चेतना के परम अवस्था में स्थित नहीं होगे ना, तो हो सकता है ये अच्छे और बुरे धर्म और अधर्म के इस जंजाल में भी हो सकता है उलझे रहोगे। तो महर्षि वशिष्ठ जी कह रहे हैं कि धर्म अधर्म के भी ऊपर उठ जाओ। जब किसी की जड़ें आत्मज्ञान में जमी होती है, तब घोर से घोर विष भी मृत्यु विजयी अमृत में परावर्तित हो जाता है। वाह! अगर आत्मज्ञान में स्थित होना तो विष भी अमृत में परावर्तित हो जाता है, और अगर आत्मज्ञान में स्थित नहीं हो तो फिर हो सकता है अमृत भी विष समान हो जाए। जब आत्मज्ञान को अज्ञान पटक दे देती है तो मन में दृश्य संसार का भ्रम उत्पन्न होता है। आत्मज्ञान जब अज्ञान के अंधकार से घिर जाता है तभी ये भ्रांतियां उत्पन्न होती है। ये जो संसार का एक जो दृश्य निर्माण होता है वो उसी के वजह से होता है। परंतु जब कोई दृढ़ता पूर्वक आत्मज्ञान में स्थित होता है तो दृश्य संसार को उत्पन्न करने वाला भ्रम या अज्ञान का अंत हो जाता है और ज्ञान का प्रकाश पूरे ब्रह्मांड में चमकने लगता है। आत्मज्ञान में स्थिति ही लक्षण है कि यह जो भ्रम है, यह जो दृश्य संसार है, उसका मिटना। ऐसा तेज आत्मज्ञान का होता है जिसमें यह सारा दृश्य ब्रह्म रूपी संसार खत्म हो जाता है और वो प्रकाश ही सर्वत्र फैलता है जो आत्मज्ञान का है। जीवन को अमरता प्रदान करने वाला आत्मरूपी अमृत जो पी लेता है उसे इंद्रियजन्य भोगों के आनंद से पीड़ा की अनुभूति होने लगती है। हमें उन्हीं की संगति करनी चाहिए जिन्होंने भोगों के आनंद से पीड़ा की अनुभूति ली हो। अमरता प्रदान करने वाला आत्मज्ञान रूपी अमृत जो पी लेता है उसे इंद्रियजन्य भोगों आनंद से पीड़ा की अनुभूति होने लगती है। हमें उन्हीं की संगत करनी चाहिए जिन्होंने आत्मज्ञान प्राप्त कर लिया हो। जो भोगों से पीड़ा देते वाले जो है उसकी संगति न करते हुए आत्मज्ञान में जो स्थित है उनकी संगति करनी चाहिए, अन्य लोगों से नहीं। जिन्होंने आत्मज्ञान प्राप्त नहीं किया है, अज्ञान में जो है उनकी संगति नहीं। ऐसे लोग तो मनुष्य रूप में कूड़ा होते हैं। जिस प्रकार हाथी लंबे लंबे डग भरता है, उसी प्रकार आत्मज्ञान व्याप प्राप्त व्यक्ति भी चेतना की और ऊंची स्थिति पर पहुंचने के लिए छलांगे लगाता है। न उन्हें बाहर से कोई सहायता मिलती है और न ही कोई सूर्य उनका पथ आलोकित करता है। आत्मज्ञान ही उनका प्रकाश है। आत्मज्ञान के प्रकाश से जीवन आसान होने लगता है, सत्य की अनुभूति होने लगती है। फिर और किसी बाहरी वस्तु पर डिपेंडेंट नहीं होना पड़ता। वो आत्मज्ञान ही सूर्य रूपी प्रकाश प्रदान करता है। जो लोग दृश्य संसार और ज्ञान के जगत से परे चले जाते हैं, उनके लिए पदार्थों और जगतों की अवधारणाएं उसी प्रकार बेमानी हो जाती है जिस प्रकार मध्याह्न के सूर्य के प्रकाश में दीप अपनी चमक खो देता है। आत्मज्ञान मिलने के बाद और कुछ प्रकाशित नहीं रहता। सूर्य की चमक में दोपहर के माध्यान्ह में सूर्य जैसे चमकता है, उसके सामने एक दिए का प्रकाश क्या है? उसी प्रकार जो चेतना में स्थित हो गया, जो आत्मज्ञान में स्थित हो गया, उसके सामने और कुछ प्रकाशित नहीं होता। सत्य को जानने वाला संत तेजस्वी, गौरव, बल आदि ऐसे गुणों से युक्त होता है जो श्रेष्ठता के द्योतक माने जाते हैं। सत्य में स्थित हो गए ना, तो वो संत तेजस्वी होना ही है, बलशाली होना ही है। सत्य में जो बल मिलता है वो और कहीं नहीं मिलता। सत्य की वजह से जो तेज मिलता है वो और कहीं नहीं मिलता। यही बात यहाँ पे महर्षि वशिष्ठ जी कह रहे हैं। ऐसे संत इस संसार में ऐसे चमकते हैं जैसे अग्नि, सूर्य, चांद, तारे मिलकर चमकते हैं, और जिन्हें आत्मज्ञान प्राप्त नहीं होता वो कीड़े मकोड़ों से भी बदतर होते हैं। आत्मज्ञान में स्थित संत जितना प्रकाश सूर्य, चंद्र, तारे, अग्नि मिलकर करते हैं ना, उतना प्रकाश एक आत्मज्ञानी व्यक्ति से ही होता है। और जिसमें आत्मज्ञान नहीं है, अज्ञान में है, वो कीड़े मकोड़ों से भी बदतर है, ये कह रहे हैं। भ्रम का भूत तभी तक व्यक्ति को सताता है जब तक उसे आत्मज्ञान प्राप्त नहीं होता। वो माया का चक्र जान रहे थे ना प्रभु रामचंद्र जी, वही बता रहे, अज्ञानी व्यक्ति को ही भ्रम, ये माया सताती है, ज्ञानी व्यक्ति को, आत्मज्ञानी व्यक्ति को नहीं। अज्ञानी व्यक्ति सदा दुखी रहता है, भले ही वह अपने दुख से पीछा छुड़ाने के लिए जहां कहां घूमता फिरता क्यों ना रहे, पर दुखी तो रहता है।
अज्ञानी व्यक्ति बहुत पीछा छुड़ाना चाहता है, बहुत कुछ करता भी है पीछा छुड़ाने के लिए, इधर उधर घूमता भी है, लेकिन फाइनली दुखी रहता है, क्योंकि मूल कारण उसके दुख का अज्ञान है, आत्मज्ञान का अभाव है। वह जीवित शव के समान ही होता है। वशिष्ठ जी कह रहे हैं वो व्यक्ति जीवित शव जैसा है। केवल आत्मज्ञान प्राप्त संत ही जागरूक प्राणी होता है। जिस संत ने आत्मज्ञान प्राप्त कर लिया, जिसने भी किसी ने आत्मज्ञान प्राप्त कर लिया ना, वही उसी को सही मायने में जीवित कहना चाहिए, बाकी तो सब जीवित शव ही है। जिस प्रकार घने बादलों के कारण सूरज का प्रकाश ढक जाता है, उसी प्रकार अज्ञान तथा अन्य दोषों के घटारोप के कारण मन स्थूल हो जाता है और आत्मज्ञान का प्रकाश भी ढक जाता है। अज्ञान को इसीलिए तमस भी कहा गया है, अंधकार। कोई अज्ञान में होता है तो तामसिक कहते हैं उसको, यानी क्या, अंधकार वो सब जगह फैलाता है। आत्मज्ञान के ऊपर भी अज्ञान का बादल आ सकता है, अंधकार आ सकता है, ये यहाँ पे कह रहे हैं। इसलिए व्यक्ति को सुखों के भोग की लालसा छोड़ देनी चाहिए, मन को उसके स्वाद से वंचित रखना चाहिए और इस प्रकार उसे अशक्त कर देना चाहिए। मन भागता है ना लालसाओं के पीछे, उसमें नहीं उलझना चाहिए, आत्मज्ञान में स्थित होना चाहिए। इसको, इस भाव को ही अशक्त कर देना चाहिए कि सुख के पीछे भागने का ये जो भाव है उसको अशक्त कर दो, यानी कमजोर कर दो, ताकि वो तुम पर हावी ना हो पाए। ठीक है, जब मन आत्मा से भिन्न शरीर और उससे संबंध पुत्र, पौत्री, मां, बहन, भाई इस मिथ्या संबंध से जोड़ लेता है तो वह स्थूल हो जाता है। आत्मा सूक्ष्म है, तरल है, लेकिन फिर वो क्या करता है, अपने अलग-अलग संबंधों को अपने साथ जोड़ लेता है। पुत्र, ये मेरा पुत्र है, ये भाई है, बहन है, पिता है, तो फिर क्या कर दिया, जो तरल और सूक्ष्म वो आत्मा था उसने अपने आप को स्थूल कर दिया, एक धारणा में समेट दिया, एक छोटी सी संकुचित वो विचार में आ गया, उलझ गया। मैं और मेरा की अवधारणाएं भी मन को स्थूल तथा अज्ञानी बना देती है। अहंकार भी, मैं और मेरा की धारणा यानी क्या, अहंकार भी इसे स्थूल बना देती है। बुढ़ापा, दुख, आकांक्षाएं, मानसिक व्यथा, प्राप्ति तथा परित्याग संबंधी प्रयास, आसक्ति, मोह, लोभ, कामुकता, यौनाचार, सुख भोग भी मन को और भी अधिक उग्र बना देते हैं। ये सारे अवगुण कहे गए ना यहाँ पे जो कहा है। अब समझ में आ रहा है अवगुणों से अपने आप का संबंध क्यों तोड़ना चाहिए? क्योंकि ये आत्मा को स्थूल बना देते हैं, सीमित बना देते हैं, संकुचित बना देते हैं। और फिर आत्मा का जो स्वरूप है, वो तरलता, वो असीमता, वो हम खो देते हैं। और जब अज्ञान में पड़े रहते हैं तो महर्षि वशिष्ठ जी तो कहते ही है, वो जीते जागते शव के जैसे ही लोग हैं। तो अपने आप को आत्मज्ञान में स्थित करो, अज्ञान के अंधकार को दूर करो, ऐसी ही चीजों में रहो जिससे ये सुख की, ये जो लालसाओं की, ये जो एक वो हम हो जाते उसमें इन्वॉल्व हो जाते, उससे अपने आप को डिटैच करके मुक्ति का अनुभव करो, ये यहाँ पे कह रहे हैं। तो आज के इस एपिसोड में यहीं पर रुकते हैं। आज यहीं पर अपने छठे सीजन का ये लास्ट एपिसोड था। ये पूरा सीजन में बहुत सुंदर फिलॉसफी है। इस पूरे सीजन को आप बार-बार देखते रहना, ये मैं आपको कहूंगा। अगले सीजन में ये देखेंगे कि महर्षि वशिष्ठ जी और क्या प्रभु रामचंद्र जी के साथ चर्चा कर रहे हैं। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।